हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल knowledge provider में। दोस्तों आज जो है हम लोग psychology के तीसरे सेट के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। और इसमें जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसके बारे में हम लोग विस्तार से देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला है, इनमें से कौन शाब्दिक परीक्षण नहीं है? ए पास एलोंग परीक्षण, बी बीने परीक्षण, सी ब्लॉक डिजाइन परीक्षण, डी ए और सी दोनों। तो यहाँ जो है शाब्दिक परीक्षण का बात है, तो यहाँ जो है ए और सी जो है आ, नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन अपना डी हो जाएगा। क्या सही आंसर हो जाएगा? डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बुद्धि लब्धि नामक धारणा का सर्वप्रथम उपयोग किसने किया? ए स्टर्न, बी बीने, सी स्पीयरमैन और गिलफोर्ड, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए स्टर्न दे रहा है, बीने भी हो सकता है, ठीक है, बीने होगा। तीसरा है, निम्नलिखित में से कौन सृजनात्मक चिंतन का अवस्था नहीं है? ए सत्यापन, बी उद्भव, सी अवधारणा और डी तैयारी। तो सृजनात्मक जो है चिंतन का अवस्था जो धारण नहीं है। चलिए नेक्स्ट है, बुद्धि योजना योजना अवधान भाव प्रबोधन तथा सहकालिक अनुक्रमिक मॉडल को किसने प्रस्तावित किया? तो ए जेपी दास नालगिरी किवी ने, बी ना, नागलिरी बीने टर्मन, सी बीने टर्मन कीवी, डी इनमें से कोई नहीं। तो आंसर क्या हो जाएगा? ए जेपी दास नीलगिरी किवी ने। पाँच नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसी मनोवैज्ञानिक विशेषता में सम्मिलित नहीं किया जाता? ए अभिरुचि, बी मूल्य, सी परीक्षण और डी व्यक्तित्व, ठीक है। तो यहाँ जो है आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? मनोवैज्ञानिक विशेषता में सम्मिलित नहीं है तो क्या है? ए अभिरुचि, बी मूल्य, सी परीक्षण। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा? परीक्षण। चलिए निम्नलिखित में से सौ का भावात्मक पहलू है, ठीक है, आत्मसंप्रत्यय से, संप्रत्यय का कई बार हम मतलब बता चुके हैं क्या होता है? विश्वास, बी आत्मसम्मान, डी सी आत्मक्षमता, डी इनमें से कोई नहीं। तो अपना ऑप्शन क्या हो जाएगा? आत्मसम्मान, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, युग के मनोविग युंग के मनोवैज्ञानिक मनोविज्ञान को कहा जाता है? ए मानवतावादी मनोयोगी, बी गत्यात्मक मनोयोगी, सी विश्लेषणात्मक मनोयोगी, डी व्यक्तित्व मनोयोगी। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सही क्या हो जाए? विश्लेषणात्मक मनोयोगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानवतावादी उप उपागम उपागम के प्रतिपादक हैं, ठीक है। तो उपागम का इंग्लिश क्या होता है दोस्तों? डाइवर्जेंट, डाइवर्जेंट, ठीक है। तो ए हो जाएगा Freud, B Skinner, C Maslow और डी केली। तो यहाँ सही आंसर क्या हो जाएगा? सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
सोलह व्यक्तित्व कारक प्रश्नावली विकसित किया गया है। ए मर्रे द्वारा, बी युंग द्वारा, सी अल आल्पोर्ट द्वारा, डी केटल द्वारा। तो यहाँ पे सही आंसर क्या है? केटल द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथन कथानक आत्मबोध परीक्षण का निर्माता ए मॉर्गन एवं रोज रोजनबिंग, बी रो रोसार्क एवं मर्रे, सी मर्रे एवं मॉर्गन, डी केटल। तो यहाँ आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी मर्रे एवं मॉर्गन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन वास्तविकता के नियम से निर्देशित होता है? ए पराहम, बी अहम, सी उपाहम, डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? वास्तविकता का नियम अहम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन प्रतिबल का स्रोत नहीं है? तो प्रतिबल का स्रोत नहीं है ए कुंठा, बी संघर्ष, सी चिंता, डी सामाजिक सहभागिता। तो प्रतिबल का स्रोत नहीं है सामाजिक सहभागिता। ठीक है, क्या हो जाएगा आंसर? सामाजिक सहभागिता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन मनोवैज्ञानिक प्रतिबल नहीं है? ए शोर, बी कुंठा, सी द्वंद्व, डी अंतर दबाव। तो मनोवैज्ञानिक बल नहीं है शोर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक हंस सेली संबंधित है। ए अभिप्रेरकों के संघर्ष क्षेत्र से, बी तनाव के अध्ययन के क्षेत्र से, सी समाजीकरण के क्षेत्र से, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन सही क्या हो जाएगा? बी तनाव के अध्ययन के क्षेत्र से जो है प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक हंस सेली संबंधित नहीं है। चलिए पंद्रह है, इनमें से कौन तनाव का धनात्मक पहलू है? ठीक है, मतलब तनाव के लिए कौन सा जो है जो आए तो तनाव बढ़ जाता है। ए यूट्रेस, बी परिशांति, डी डिस्ट्रेस और डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर क्या है? यूट्रेस। चलिए कैटोटोनिन स्टूपर, देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है ना सभी का है, ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा क्या है? यूट्रेस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केटोटोनिक स्टूपर का लक्षण है। ए रोग भ्रम का, बी रूपांतरण मनोविकृति का, सी मनोविदलिता का और डी इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विध्रुव विकार के दो ध्रुव हैं। ए तर्कसंगत तथा अतर्कसंगत, बी मनोग्रसित तथा व्याधता, सी स्नायु विकृति तथा मनोविकृति विचार, डी उन्माद तथा विषाद। तो यहाँ आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी मनोग्रसित व्याधता तथा व्याधता। चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाउन संलक्षण एक प्रकार का रोग है, क्या है? ए ग्रंथिक रोग, बी पेट की बीमारी, सी दुर्भित्ति, डी मानसिक दुर्बलता। तो क्या हो जाएगा? डाउन भित्ति मानसिक दुर्बलता का एक कारण है। चलिए उन्नीस, एक्रोफोबिया का अर्थ होता है ऊंचाई से डरना, कुत्ता से डरना, बिल्ली से डरना, आंधी तूफान से डरना। तो है एक्रोफोबिया ऊंचाई से डरना। चलिए और याद रखिएगा एग्रोफोबिया किस चीज़ का होता है? जो खालीपन से डरता है। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन है, व्यवहार चिकित्सा किस सिद्धांत पर आधारित है? ए उपाग अधिगम के सिद्धांतों पर, बी अधिप्रेरण के सिद्धांतों पर, सी अप्रत्यक्षीकरण के सिद्धांतों पर तथा डी विस्मरण के सिद्धांतों पर। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? अधिगम के सिद्धांतों पर। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, ठीक है। और इसकी जो अगली पार्ट है वो कल आ जाएगी, ठीक है। और तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद दोस्तों। वीडियोज को एक अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करो, शेयर करो, ठीक है, और सब्सक्राइब करो, ठीक है, सब्सक्राइब कर दो। Thank you.